आप सभी को सत्रहवें भारतीय सहकारी महासम्मेलन की बहुत बहुत बधाई।
आज एक जुलाई 2023 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने दिल्ली के प्रगति मैदान में सहकारिता मंत्री के तौर पर सहकारिता मंत्रालय को संबोधित किया। इस दरमियान उन्होंने बताया कि इसकी मांग बहुत समय से पूरी हो रही थी। आपको बता दें,
सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर कर कर लगभग 10 करोड़ डिपॉजिटरों को अपना पैसा वापिस देने का निर्णय किया है, जिससे सहारा ग्रुप के सारे डिपॉजिटर को अपना पैसा वापिस मिलेगा। मैं आज इस कार्यक्रम के माध्यम से देश भर के सहारा कोऑपरेटिव सोसाइटी के डिपॉजिटर्स को कहना चाहता हूं, आप सेंट्रल रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज को आपका डिमांड भेज दीजिए, आपकी सत्यापन कर कर तीन चार महीने में ही ये पैसा देने की व्यवस्था हो जाएगी।
इसी सहकारिता मंत्रालय द्वारा सहारा के 10 करोड़ निवेशकों का पैसा लौटाया जाएगा। सहारा से भी विवाद के बीच सुप्रीम कोर्ट ने सहकारिता मंत्रालय को 5000 करोड़ की पहली किस्त दे दी थी, जिसे उसे इस महीने में ही भुगतान करना है। लेकिन इस बीच सहारा के छोटे-छोटे निवेशक खासे परेशान हैं। आप ऊपर नियमावली को भी पढ़ सकते हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें, इसमें कई डॉक्यूमेंट लगेंगे, आधार से लेके वेरिफिकेशन, पूरी बात इसमें होगी और कैसे आप भुगतान के लिए आवेदन करेंगे। पूरी जानकारी के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। एक समय हर जगह पर सहारा सबसे अधिक बिजनेस करने वाली कंपनी हुआ करती थी। अचानक कानूनी अड़चन के चलते भुगतान में 10 साल से बहुत दिक्कत होनी शुरू हो गई और लगभग भुगतान बंद हो गए। तब से कई शहर और राज्यों में हजारों छोटे बड़े निवेशकों का रुपया पैसा सहारा में फंसा है। कई बार स्थानीय स्तर पर विवाद और अदालतों के चौखट पर फैसला गया, सुप्रीम कोर्ट में फैसला हुआ, लेकिन पूरा हल नहीं निकल पाया है। अब जबकि सरकार के दखल और सुप्रीम कोर्ट के निर्देश से निवेशकों का पैसा निकलने की उम्मीद जागी है, पर इस पर कानूनी गाइडलाइन छोटे-छोटे निवेशकों की जेब पर भारी पड़ रही है। हाल ही में जारी निर्देश के अनुसार निवेशकों का आधार कार्ड, बैंक अकाउंट और पैन कार्ड होना जरूरी है तथा उनका आपस में लिंक होना भी आवश्यक है।
वहीं निर्देश छोटे छोटे निवेशक जैसे सब्जी वाले, ठेले वाले, घरेलू महिलाएं जिन्होंने चुरा छिपा कर बचत रखी थी, वो प्रतिदिन कनेक्शन के रूप में एजेंट को किस्त की बतौर पैसा जमा करते थे। इन लोगों की मुश्किलें लगभग बढ़ गई हैं। जिनके पास पैन कार्ड नहीं है उन्हें पैन कार्ड बनवाना पड़ रहा है। उनके पास पैन कार्ड को आधार से लिंक कराने के लिए सरकारी फीस, पेनाल्टी एक हज़ार रुपये और सेवा शुल्क भी जमा करना पड़ रहा है। गौरतलब है कि सहारा के निवेशक बड़े व्यापारियों के अलावा सड़क पर व्यापार करने वाले पिछले स्तर के व्यापारी और घरेलू महिलाएं भी थी। व्यापारियों को तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि उनके लाखों जमा हैं, जिनके हज़ारों जमा है, दिक्कत उनकी है। परंतु छोटे निवेशकों को अपने कुछ हज़ार रुपए मिलने की उम्मीद में बारह से पंद्रह सौ रुपये पहले ही खर्च करने पड़ रहे हैं। ऐसे में निवेशक हैं वो परेशान हैं। उन्हें कभी पैन कार्ड, इनकम टैक्स बल से कोई लेना देना नहीं था, आज उन्हें दिक्कत आ रही है। सहारा में जिनका बीस हज़ार रुपये से ज़्यादा भुगतान है उनके लिए पैन कार्ड अनिवार्य है, अन्यथा उनका टैक्स कट जाएगा। ऐसे हज़ारों नहीं लाखों स्थानीय स्तर पर निवेशक हैं जिनके पास ये डॉक्यूमेंट पूरे नहीं हैं। और जून के बाद जुलाई में आधार पैन कार्ड आपस में लिंक कराने वाले को एक हज़ार रुपये जुर्माना यानी फीस के तौर पर भारी पड़ रहा है। सहारा ने पहले ही आवश्यक सूचना जारी कर बताया था कि अगर आपका मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से अपडेट नहीं है तो अपने मोबाइल नंबर को अपने आधार नंबर में जल्दी अपडेट करा दें। दूसरी सूचना में बताया था अगर आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड आपस में लिंक नहीं है तो अपने पैन कार्ड और आधार कार्ड को भी आपस में लिंक करा लें। तीसरी सूचना थी अगर आपका बैंक चालू नहीं है यानी बंद है तो उसे चालू करा कर रखें। जल्दी सहारा इंडिया का भुगतान शुरू होगा, उसी समय आपको बता दिया जाएगा कि आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, आवेदन कैसे होगा। आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, बैंक की पासबुक की फ़ोटोकॉपी, पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी, पासपोर्ट साइज़ रंगीन फ़ोटो, ये भुगतान के वक्त आपको देने होंगे। और बहुत दूर नहीं है, पंद्रह तारीख से जानकारी के मुताबिक भुगतान शुरू हो रहे हैं। इसी चैनल पर हम आपको जानकारी सबसे पहले प्रदान करेंगे। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें ताकि किसी सूचना को आप मिस ना करें। मिलते हैं भुगतान से पहले, जो भी अपडेट आएंगे आपको अवगत कराएंगे। जय हिंद।